भारत ने इस देश में भेजा हजारों टन गेहूं। ताकि वो भारत से गेहूं और सबजियों की मदद मांग सके और भुकमरी से लोगों को बचाने में भारत उसकी मदद करे लेकिन इसी मौके पर भारत ने पाकिस्तान के रास्ते ही अफगानिस्तान को गेहूं की 20 खेपे भेजी है। लेकिन आपको बता दे कि अफगानिस्तान को जरूरत थी भारत के अनाच की इसलिए भारत ने अफगानिस्तान की मदद की है। वहीं अफगानी लोगों ने भी भारत के लिए पाकिस्तान से लड़ने को तयार हैं। दोस्तों अभी हाली में देखा जाए तो जिस तरह से अफगानी भायों ने पाकिस्तानियों को दवडा दवडा कर पीटा था। इससे पता चलता है कि वहाँ के लोग भारत को ही सपोर्ट करते हैं। जबकि ये दोनों मुसलिम मुलक हैं। उसके बावजूद भी अफगानी आम लोग भारत का ही समर्थन करते हैं। पता दे कि अफगानिस्तान ने भारत से रिक्वेश्ट की थी कि उसे गेहूं चाहिए और वहाँ की किल्लत को देखते हुए भारत ने वहाँ पर मुफ्त गेहूं भेजा है। लेकिन सबसे बड़ी बात तो ये है कि ये गेहूं पाकिस्तान के रास्ते ही भेजा गया और ये पहली बार नहीं है। कि भारत जानता है कि अगर वह पाकिस्तान की मदद करेगा तो पाकिस्तान उल्टा आने वाले समय में भारत कोई नुपसान पहुचाएगा। इसलिए भारत ने उसकी एक भी मदद नहीं की, अगर भारत अफगानिस्तान की दोस्ती की बात करें तो पहले भी दोनों की दोस्ती थी और भारत अफगानिस्तान के बीच के संबंद काफी मजबूत हैं, यहां तक कि तालिबान आने के बाद भी दोनों देशों के संबंद मे में निविश किया गया है इनमें से कई परियोजनाओं का काम अभी भी जारी है दोस्तों ऐसे में भारत अफगानिस्तान की दोस्ती के बारे में आपकी क्या राय है और आपको क्या लगता है क्या भारत को अफगानिस्तान की तरह पाकिस्तान की मदद करनी चाहिए या पाकिस